किसकी दिल्ली क्या बनेगी बीजेपी की सरकार या बनेगी कॉंग्रेस की सरकार क्या इस बार फिर चलेगी जाडू बीजेपी और कॉंग्रेस पर नमस्कार स्वागत है आपका ग्लोबल नाउं 24-7 में और मैं हूं मलेका आज हम आये आपके हेड़कोर्टर के बाहर जहां दिल्ली के सीएम ने एक प्रेस कॉंफरेंस करी जिसमें उन्होंने बताया सिक्षा के बारे और सारे गौर्मेंट स्कूल्स के बारे साथ ही साथ अर्विन केजरिवाल ने ग्रिह मंतरी के एक बयान पे धावा बोला उन्होंने बोला कि हमें एक पॉजिटिव राजनीती करनी चाहिए बजाए किसी नेगिटिव राजनीती के तो चलिए देखते हैं उस प्रेस कॉंफरेंस में हुआ क्या पिछले एक दो दिन से हम लोग देख रहे हैं अमित शाजी ने दिल्ली के स्कूलों के बारे में और दिल्ली की शिक्षा विवस्था के बारे में काफी गलत सबत बोला है हम हमेशा से इस पक्ष में रहे हैं कि शिक्षा राजनीती का हिस्सा बननी चाहिए वोट इस बात पर पढ़ने चाहिए कि आपने स्कूल अच्छे कराए या नहीं कराए आपने बच्चों की पढ़ाई अच्छी की या नहीं की इस से देश आगे बढ़ेगा लेकिन स्कूलों के ओपर गंदी राजनीती नहीं होने चाहिए जो माननी अग्रहमंत्री ने बोला है दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था के ओपर स्कूल खराब है ये है वो है बच्चों की पढ़ाई खराब है आज पूरी देश ने पूरी दुनिया के अंदर दिल्ली की शिक्षा व्यवस्था की तारीफ हो रही है अगर शिक्षा व्यवस्था अच्छी होती है इससे तो देश आके पढ़ेगा ना तो जब अगर अच्छा काम हो रहा है कहीं पर भी अच्छा काम हो रहा है चाहिए कोई भी सरकार कर रही है उसको इस तरह से गंदी राजनीती के बीच में लाना देश के लिए अच्छी बात नहीं है मैं आज अमिट्षा जी को आमंतरन देता हूं कि आप समय बताएए मैं अपने सारे अपाइब्मेंट्स कैंसल करके मैं आता हूं आपके पास आपको लेके चलता हूं दिल्ली के स्कूलों में लेके चलता हूं आप बताएए कौन से स्कूल में चलना चाहेंगे मैं आपको लेक के चलता हूं और दिल्ली के स्कूल दिखाता हूं हम यह नहीं कर रहें सब कुछ अच्छा हो गया हम यह नहीं कह रहें अभी बहुत कुछ करना बाकी है लेकिन बहुत कुछ अच्छा हुआ है पिछले पांच साल के अंदर सतर साल के अंदर जो गंद खिडा खिडा इन्होंने करका था उसको साफ करने की कोशिश की है हम लोगों ने स्कूल बहुत अच्छे हुए है अभी बहुत कुछ करना बाकी है लेकिन बहुत अच्छे हुए है और ये हम लोगों ने नहीं किये my अमिट शा जी को कहना चाहता हूं 16 लाख बच्चे जो दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं आज ये उन लोगों की महनत का नतीजा है कि दिल्ली के स्कूल अच्छे हो रहे हैं इन 16 लाख बच्चों के पेरेंट्स उनकी महनत का नतीजा है कि आज स्कूल अच्छे हो रहे हैं आज दिल्ली के अंदर जो 60-65,000 टीचर्ज काम कर रहे हैं उनकी मेहनत का नतीजा है कि ये स्कूल अच्छे हो रहे हैं जो प्रिंसिपल्स काम कर रहे हैं उनका नतीजा है प्रिंसिपल्स काम कर रहे हैं प्रिंसिपल्स काम कर रहे हैं आम आदमी पाटी को घाली देलिजिए दिल्ली के 16,000,000 बच्चों की मेहनत और उनके पेरेंट की मेहनत को घाली मत दिजे हैं नाइनटीसिक्स परसेंट नतीजे जब आये थे हमारी बारिवी कलास के बच्चों के 96 परसेंट बच्चे जब पास हुए थे वो केजरी वाल ने महनत नहीं की थी मनी सिसोधिया ने महनत नहीं की थी हमारे बच्चों ने महनत की थी रात रात बर हमारे बच्चों के पेरेंट्स जागे थे अपने बच्चों के साथ टीचर्स ने महनत की थी प्रिंसिपल्स ने महनत की थी आप उनका मजाक उड़ा रहे हो हमारे स्कूलों में 320 से जादा बच्चे JEE entranse clear किया है उन्होंने 400 से जादा बच्चों ने engineering का exam IIT का IIT का exam clear किया है उन बच्चों ने IIT का exam clear करना असान नहीं होता उन बच्चों की मेहनत का मजाक उड़ा रहे हो आप तो क्या पता शिक्षा होती क्या है, इस शिक्षा को आप अपने गंदी राजनीति का हिस्सा मत बनाईये, आप लोगों कि इतनी राज्यों में सरकारे हैं, केंदर में सरकार है, एक स्कूल, एक स्कूल दिखा दीजिए जो आपने ठीक करा हो, पुरे देश के अंदर, एक प्वाईEE नेगेटिवीटी के बीच में जीते हैं, मैं आपको हमारे confident बच्चों से मिलवाऊंगा, वो आपको थोड़ी positive energy देंगे, मैं आपको हमारे बिलामेl लामे नाये प्राउट parents से मिलवाऊंगा, मैं अपने proud teachers से आपको लाउंगा, वो आपको थोड़ी positivity देंगे, सबी बच्चों से पूछना चाहता हूँ, दिली के जितने बच्चे हैं, 16 लाक बच्चे हैं, मैं उसे पूछना चाहता हूँ, कि जब आपने कल टीवी के उपर, अपने ग्रह मंतरी का बयान सुना, अमित्षा जी का बयान सुना, अमित्षा जी कह रहे थे कि स्कूल खराब है पढ़ाई खराव है, दिली में पढ़ाई का बेडा गर्क किया, मैं उसको पूछना चाहता हूँ आपको कैसा लगा, जब आपने अमिद्शा जी का ये बयान सुना, मैं पेरेंट से टीचर्स से पूछना चाहता हूँ कि आप इतनी महनत कर रहे हो, क्या आपको लगता है कि ग मैं उन्हें कहना चाहता हूँ अमिद्शा जी को पॉजिटिव राजनीती करिए, आए पॉजिटिव राजनीती करते हैं, शिक्षा के उपर पॉजिटिव राजनीती करते हैं, आप यूपी के स्कूल अच्छे करिए, आप हर्याना के स्कूल अच्छे करिए, और यूपी ह राजनीती है आईए पॉजिटिव राजनीती करते हैं इस तरह से बच्चों के टीचर्ज के और पेरेंट्स की मेहनत का मजाक उडाना जो पांच साल में उन्होंने अचीव किया है यह सईनी है देश के लिए अच्छी चीज हो रही है इसमें सब को साथ मिलके काम करना पंदरा साल पांच साल के अंदर चलो आप पांच साल से हो पांच साल में आपने एक भी M.C.D. के स्कूल की सुदली तो फिर आपका शिक्षा में इंट्रेस्टी क्या है आप तो केवल चुनाव के अंदर गंदी राजनीती करने के लिए आ गये हैं तो मैं से हाथ जोड़क के अपील करना चाहता हूं कि स्कूलों पे राजनीती करिए पर गंदी राजनीती मत करिए अच्छी पॉजिटिव राजनीती करिए जिससे देश का भी भला होगा सबका भला होगा अगर इस पर कोई कुश्चन यह तो आपको कि स्कूलों के राजनीती का जिकर कर रहे हैं कि स्कूलों के उपर जिस तरह से उन्होंने मजाक उड़ाया हमारे बच्चों का सोला लाख बच्चों की महनत का मजाक उड़ाया है उनकी पेरिंट्स की महनत का मजाक उड़ाया है टीचर्स का मजाक उड़ाया है उनकी पूरी महनत को उन्होंने नकार दिया है मैं बच्चों से आज पूछना चाहता हूँ कि आपको कैसा लग रहा है जब आप टीवी के पर अपने ग्रेह मंत्री को आपकी मेहनत का मजाक उड़ाते हुए देख रहा है क्या आपको अच्छा लग रहा है इस वारे में ऐसे नहीं करना चाहिए सब्सक्राइब करने मुझे पता है क्या पूछ रहा है इसकूल की भी कर लेंगे वहीं पूछना है ना तो करते हैं अभी तो इसकूल में इंट्रेस्ट लेंगे बच्चों की एक आपके लिए खुश ख़बरी है आज हर्शरन सिंह बली साफ हमें जॉइन कर रहे हैं बहुत ब और इनका पार्टी के अंदर स्वागत है पूर कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं 93 से 98 तक चार बार विधायक रह चुके हैं हरी नगर से तो हम इनका पार्टी में आज स्वागत करते हैं इनके आने से हमारी पार्टी को बहुत मजबूती मिलेगी हमारे साथ मुक्ता पाल जी है यह निगम पार्शक 2012 में सुभाष नगर से थी यह भी आज हमारी पार्टी जॉइन कर रहे हैं दोनों का पार्टी में बहुत-बहुत स्वागत है मैं इनको पार्टी में शामिल करता हूं स्वा सिर्ट परेप्टर इंटर जन सिर्ट नों दिल्ली को अपनी माता मान के पूछने वाले दिल्ली के लोग प्रियम फंत्री श्रीमान के जिर्वाल जी सिक्षा के अंदर जिन्हों ने एक जादू करके दिखाया और हमारे बच्चों को पुराई श्रीमान के बच्चों से ज्यादा रिजर्ट भी निकाल के दगाया और उसकी अमियत भी बता दी हमारे मानिय खुंत्री श्रीमान शशोदिया जी मुक्ता नागपाज जी जिस से मैं डरता हूँ मेरी धरम पत्री आज मन में एक खुशी है खुशी है इस बात की कि बीस इकी साल की उमर से मैंने राइनीती शुरू की थी चंदर शेकर जी के साथ और मानिय श्री किशोर जी के साथ वो राइनीती थी जो वैल्यूस पे अधारित थी उन्होंने मुझे 77 में पहला चुनावर लाया 28 साथ की उमर में कार्केटर मनाया तब असेम्बली नहीं हो E subscriber ती दिली का पहला सिक मंतरी बनने का स्वागे मुझे म्तला अध्रण गुराना जी न दिया 20 साल की लंबी उमर मैंने असेम्बली में गोजारी और आज मुझे मन में खुशी इस बात किया है कि मुझे एक ऐसी शक्षियत ने अपने साथ काम करने का मुख़ा दिया है जो दिली को देश की सबसे बड़िया राइदानी बनाने के अंदर विश्वाश करता है उसके लिए मेंद का रहा है इस मेंद के अंदर जो यग ये चला रही है उसके अंदर एक छोटी सी उटी मेरी डाय जाए मैं ये सोचकर इनके साथ लगाँ कुछ कर सकूँ ये मेरी प्रबू से प्रात्रा है इनको सफ़ता दे ये भी मेरी प्रबू से प्रात्रा है पर कैसे भी हो सके ये जो विकास की राई नित्ती ये जो इमानदारी की राई नित्ती और काम के उपर वोट वह अंगल की राई नित्ती के जिवाजी ने रम की है इसका एक इसा बन सको इसलिए मैं आज इनके साथ मिला हूँ इनको जाइन कर रहा हूँ मुझे इस बात की खुशी है और काफी ज़्यादा गिंती में बार लोग मेरी कांसीच्वांसी से आए हैं और सारे के सारे पार्टी भी जाइन करें और सारे के सारे इसका एक इससा बना करते हैं इनी शब्दों के साथ अब अगर एक आप कोई कोश्चन है तुस्ता अब जी बाभी जो पहले बीजेपी ने प्रेस कॉंफरेंस करके कहा रहे कि शाहिन बाग में अब अब भी का मतलब हम दिल्ली के हर नागरिक के साथ हैं हम दिल्ली के हर नागरिक का भला चाहते हैं हम संगम विहार के साथ मियां हम राजेंदर नगर के साथ मियां हम दिल्ली के हर नागरिक को अच्छी शिक्षा देना चाहते हैं हम दिल्ली के हर नागरिक को अच्छी से